नरेंद्र मोदी साहब बहुत जोर शोर से बोलते हैं, ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, लेकिन नरेंद्र मोदी जी की कैबिनेट के अंदर उन्हीं की मंत्री स्मृती ईरानी जी और स्मृती ईरानी के मंत्रालय में 144 करोड़ का घोटाला हो गया। 144 करोड़ का घोटाला। और यह घोटाला कोई एक दिन में नहीं हुआ। आज तक चैनल ने लिखा है महज पांच वर्ष में। महज पांच वर्ष तो ऐसे लिखा है जैसे कि बस ऐसे ही चुटकी बजाई थी और ऐसे ही कुछ हो गया। पांच साल तक जो है यह घोटाला हुआ है और 144 करोड़ का घोटाला हो गया। सवाल अब यह है कि ना खाऊंगा ना खाने दूंगा की बात कहने वाले मोदी जी अपने मंत्री की मंत्रालय को नहीं देख पाए। मोदी जी का वो ड्रोन क्या स्मृती ईरानी के मंत्रालय तक नहीं जा पाया? वहां पर जो है वो निगरानी नहीं कर पाया कि क्या हो रहा है? और वो डिजिटल इंडिया की बात करने वाले, वो Corruption फ्री इंडिया की बात करने वाले, वो कहां पर हैं साहब? एक मंत्रालय, दो मंत्रालय इनके पास में, एक महिला बाल विकास मंत्रालय है और दूसरा अल्पसंख्यक मंत्रालय है। दो मंत्रालय है और उसके बाद में एक मंत्रालय में इतना बड़ा जो है वो घोटाला। सुनिए जरा खबर डिटेल से, तफसील से मैं आपको पूरी खबर बताता हूं। खबर क्या है? खबर यह है कि अल्पसंख्यक मंत्रालय की स्कॉलरशिप स्कीम में घोटाला सामने आया है। मंत्री स्मृती ईरानी ने सीबीआई को सौंपी जांच, सीबीआई को जांच सौंप दी है। और यह देश भर के 100 जिलों के अंदर, देश भर के 100 जिलों में मंत्रालय ने आंतरिक जांच कराई। 21 राज्यों में 1572 संस्थानों के अंदर 830 संस्थान, 1572, 100 जिले हैं देश भर के ऐसे जहां पर यह घोटाला हुआ है। 100 जिलों के 1572 कुल संस्थानों में से आठ सौ तिरपन, आठ सौ तीस, आठ सौ तीस संस्थान जो है वो फर्जी पाए गए हैं या वो चल नहीं रहे हैं। मतलब तिरपन परसेंट, तिरपन परसेंट संस्थान ऐसे हैं जिनके अंदर ये घोटाला हुआ है। और इसमें लगभग तिरपन परसेंट अभ्यर्थी मिले हैं। लगभग पिछले पांच वर्ष में 830 संस्थान में ही 144 करोड़ रुपए का घोटाला हो गया है। तो ये सब कुछ जो है वो माननीय मंत्री महोदया स्मृती ईरानी जी के मंत्रालय के अंदर हुआ है। और अब जो है वो ट्विस्ट इस ये है, इस खबर के अंदर ट्विस्ट जो है वो ये है कि स्मृती ईरानी ही सीबीआई को जांच सौंप रही है। आगे मैं आपको बताऊंगा, 10 जुलाई को स्मृती ईरानी के मंत्रालय की तरफ से शिकायत दी जाती है सीबीआई के अंदर। गजब दो है, एक तो यह है कि पहले तो इतने साल तक ये सब कुछ होता रहा तो आपको पता क्यों नहीं चल पाया, या आपको दिक्कत ये थी, डर ये था कि कहीं इस मामले का भंडाफोड़ कोई और ना कर दे, इसीलिए आपने खुद ही जो है वो जाकर के सीबीआई को जांच सौंप दी। हालांकि सीबीआई के बारे में एक छोटी सी टिप्पणी मैं कर देता हूं, उसके बाद में डिटेल में खबर पर ही बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के अंदर मणिपुर की जो महिलाएं हैं उन्होंने कहा कि हमारा मामला सीबीआई को ना सौंपा जाए।
उसके बाद में मॉनिटरिंग वगैरह सुप्रीम कोर्ट ने रखी और कई सारी चीजें अलग अलग हुई, वो अलग बातें हैं। तो सीबीआई को लेकर के आज देश में किस तरह की विश्वसनीयता है वो आपके सामने रह रह करके सामने आता है। लेकिन एक गजब और देखिए, आज ही जो ये खबर सामने आई है और आज ही ये खबर जो है वो आज तक चैनल पर लगी है आठ बजे, रात को आठ बजे, और ये जो है वो आठ बजकर के इक्यावन मिनट के ऊपर जो है वो स्मृती ईरानी, स्मृती ईरानी जो है वो ये खबर डलती है कि अमेठी से चुनाव लड़ने पर क्या बोली स्मृती ईरानी। ये यहां पर जो है वो स्मृती ईरानी है और उनके साथ में जो है वो सुधीर चौधरी है। सुधीर चौधरी इस बात पर नहीं पूछ रहे कि आपके मंत्रालय में कहां पर क्या हो रहा है, एक सौ चौवालीस करोड़ का घोटाला हो गया। वो कह रहे हैं कि राहुल गांधी अमेठी से लड़ रहे हैं, नहीं लड़ रहे हैं, अमेठी का जिक्र हो रहा है। जिक्र किस बात का होना चाहिए और खबर सवाल किस बात से पूछे जाने चाहिए। अब सुनिए, जरा तफसील से सुनिए ये मामला क्या है, इसको जरा ध्यान से सुनिए, बड़े गंभीर मामला है। भारत के सबसे बड़े भारत के सबसे बड़े अल्पसंख्यक छात्रवृत्ति घोटाले का खुलासा हुआ है। कई राज्यों में बनाए गए फर्जी लाभार्थी, फर्जी संस्थान और फर्जी नामों से बैंक खाते सामने आए हैं। मामला कथित तौर पर अल्पसंख्यक संस्थानों, राज्य प्रशासन और बैंकों में संस्थागत भ्रष्टाचार का मामला है। केंद्रीय मंत्री स्मृती ईरानी ने दिए केंद्रीय मंत्री ने दिए सीबीआई की जांच कही है। ये थोड़ा अटपटा लिख दिया इन्होंने। केंद्रीय मंत्री स्मृती ईरानी ने सीबीआई जांच की बात कही है, ठीक है, दिए गलत लिख दिया था। इंडिया टुडे को मिली जानकारी के मुताबिक मदरसों सहित पंद्रह सौ बहत्तर अल्पसंख्यक संस्थानों की जांच में आठ सौ तीस फर्जी नॉन ऑपरेशनल पाए गए हैं, जिनमें एक सौ चौवालीस करोड़ का घोटाला हुआ है। आज तक इस खबर के अनुसार यह भारत का सबसे बड़ा अल्पसंख्यक छात्रवृत्ति घोटाला है जिसका खुलासा हुआ है। स्मृती ईरानी ने इस मामले को लेकर के अब सीबीआई जांच की बात कही है कि सीबीआई से इसकी जांच कराएंगे। पंद्रह सौ बहत्तर कुल संस्थान है, उसमें से आठ सौ तीस संस्थान जो है वो ऐसे पाए गए हैं जिनमें काम ही नहीं हो रहा था, जिसमें पढ़ाई लिखाई नहीं हो रही थी, चल ही नहीं रहे थे। आगे देखिए, महज पांच साल के अंदर पांच साल के अंदर एक सौ चौवालीस करोड़ का घोटाला हुआ है। अल्पसंख्यक मंत्रालय ने दस जुलाई को सीबीआई में अपनी शिकायत दर्ज कराई थी। चौंतीस राज्यों के सौ जिलों में मंत्रालय ने आंतरिक जांच कराई। ये चौंतीस राज्य मुझे समझ से पर अट्ठाईस राज्य, लेकिन चौंतीस लिखा है यहां पर। इक्कीस राज्यों के पंद्रह सौ बहत्तर संस्थानों में से आठ सौ तीस संस्थान फर्जी पाए गए। लगभग तिरपन परसेंट फर्जी अभ्यर्थी मिले हैं। सिर्फ पांच साल में मात्र आठ सौ तीस संस्थान ही एक सौ चौवालीस करोड़ का घोटाला उनमें हो गया। बाकी संस्थानों की जांच अभी जारी है। अब तक जांचे गए मामलों में फर्जी लाभार्थियों द्वारा छात्रवृत्ति वास्तविक लाभार्थियों को बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ है और खजाने को एक सौ चालीस करोड़ का नुकसान हुआ है। अब मामला सीबीआई को सौंप दिया गया है। सूत्रों की माने तो यह कथित यह कई स्तर पर संस्थागत भ्रष्टाचार है। संस्था संस्था या तो गैर मौजूद है या गैर कार्यशील है, लेकिन राष्ट्रीय छात्रवृत्ति पोर्टल और शिक्षा के लिए एकीकृत जिला सूचना प्रणाली दोनों पर पंजीकृत है। पहले मैं डिटेल में बता पूरा सुना देता हूं, फिर आपको आसान भाषा में समझाऊंगा।
अब इन 830 संस्थानों से जुड़े लाभार्थियों को वो खातों को फ्रीज किया गया है, जिसमें से छत्तीसगढ़ में बेहतर संस्थानों की जांच कराई गई, सभी फर्जी या जो है वो नॉन ऑपरेशनल बताए गए हैं। राजस्थान के 128 संस्थानों की जांच कराई गई, निन्यानवे नकली या नॉन नॉन ऑपरेशनल बताए गए हैं। असम के अड़सठ परसेंट नकली मिले हैं, कर्नाटक में चौंसठ परसेंट नकली हैं, यूपी में चवालीस परसेंट तक नकली हैं, बंगाल में उनतालीस परसेंट तक नकली है। ये राज्यों दर राज्यों जो है वो 830 संस्थानों का जो है वो लेखा जोखा है, जहां पर जो संस्थान चलते ही नहीं रहे थे। पहले पूरा बता देता हूं, फिर आपको आसान भाषा में समझाऊंगा। अल्पसंख्यक मंत्रालयों में जो जांच कराई गई है, अल्पसंख्यक मंत्रालयों के मामलों के मंत्रालय की जो जांच कराई गई है, तो उसमें जो बातें निकल करके सामने आई है, केरल के अंदर एक मल्लापुरम मल्लापुरम केरल में एक बैंक के अंदर छियासठ हजार छात्रवृत्तियां दी गई है। अल्पसंख्यक छात्रों को पंजीकृत संख्या से अधिक छात्रवृत्ति मानदंड अंतर्गत आने वाले हैं। और अनंतनाग जम्मू कश्मीर में एक कॉलेज में कुल संख्या पांच हजार है, जबकि छात्रवृत्ति की जो संख्या है वो सात हजार है। माता पिता का मोबाइल नंबर भी जांच के दायरे में है। बाईस बच्चे और सभी नौवीं की कक्षा में है। ये एक माँ बाप का जो है एक नंबर है और उसके बाईस बच्चे दिखाए गए हैं और सभी बच्चे जो है वो नौवीं कक्षा के अंदर है। तो ये कैसे हो सकता है कि किसी माँ बाप एक, एक नंबर जो है वो किसी एक फला माँ बाप का बता दिया जाए कि कोई फला व्यक्ति है उसका नंबर है और उसके बाईस बच्चे दिखा दिए जाए और बाईस के बाईस बच्चे वो नौवीं कक्षा के अंदर दिखा दिए जाए। पहले तो बाईस बच्चे होना ही बहुत बड़ी बात है, संभव ही जो है वो तकरीबन आप मान करके चलिए कि ना के बराबर है बाईस बच्चे होना, और उसके बाद बाईस बच्चे हैं भी तो सारे एक क्लास में तो कैसे ही हो सकते हैं। एक अन्य अल्पसंख्यक संस्थान में कोई छात्रावास नहीं है और फिर भी प्रत्येक छात्र ने छात्रावास छात्रवृत्ति का दावा किया है। असम के अंदर कथित तौर पर एक बैंक की एक ही शाखा में छियासठ हजार लाभार्थी हैं। मदरसे में सत्यापन टीम को धमकाया और धमकी दी गई कि अगर उन्होंने मन नामांकित छात्रों और दावा किया गई छात्रवृत्तियों के विवरण का सत्यापित करने का प्रयास किया तो उन्हें मार दिया जाएगा। पंजाब के अंदर अल्पसंख्यक छात्रों का छात्रवृत्ति मिल गई, उनका स्कूल के अंदर नामांकन भी नहीं हुआ, फिर भी सत्यापन नहीं हुआ। ये सारी बातें हैं। अब मैं आपको आसान भाषा में समझाता हूं मामला क्या है। मामला यह है कि यहां पर यह दिखाया गया कि 100 जिले हैं, 100 जिलों के कुल जो है वो पंद्रह सौ पंद्रह सौ सैंतीस पंद्रह सौ सैंतीस के करीब जो है वो 100 जिलों के अंदर पंद्रह सौ सैंतीस, एक मिनट, पंद्रह सौ बहत्तर, पंद्रह सौ बहत्तर जो है वो संस्थान है और पंद्रह सौ बहत्तर में से 830 जो है वो फर्जी पाए गए हैं। और इसमें जो है वो आप आगे देखेंगे तो पांच साल के अंदर 144 करोड़ का घोटाला हुआ है। अब दो तीन चीजें समझने वाली हैं, वो समझिए।
पहली बात तो यह है इसमें कि 100 जिलों के अंदर जो 1572 जो संस्थानों को जो निशान उन पर लगाया गया है कि 1572 संस्थानों में से 830 जो काम नहीं कर रहे हैं, और इनके बारे में बताया गया कि कहीं पर ऐसा है कि एक ही बैंक के अंदर छियासठ हजार साठ हजार लाभार्थी हैं, वहां से मतलब कि उनकी छात्रवृत्ति आ रही थी। तो ये पूरे सिस्टम के कोलैप्स है। अब सवाल दो तीन ये है बहुत आसान सी भाषा में कि ये सब कुछ अगर हो रहा था तो ये क्यों हो रहा था, सब कुछ अगर ये चल रहा था तो इसका भंडाफोड़ अभी क्यों हुआ? क्या अब इसको लेकर के कुछ इस तरह का माहौल बनाया जाएगा चुनाव से पहले, जिस तरह से नरेंद्र मोदी ने अभी लाल किले से कहा कि मैंने 10 करोड़ लोगों का नुकसान कर दिया, और वो 10 करोड़ लोग कौन थे? वो कांग्रेस के समय पर कभी जो है वो पैदा ही नहीं हुए थे। उन 10 करोड़ लोगों को पेंशन दी जा रही थी, ये हो रहा था, वो हो रहा था, और मैंने जो है उनको पर्दाफाश कर दिया। नरेंद्र मोदी साहब ने कहा लाल किले से अभी दो चार रोज पहले। तो क्या स्मृती ईरानी, उनका मंत्रालय अब यह दिखाना चाह रहा है कि देश भर के अंदर जो 1572 संस्थान है 100 जिलों के अंदर, उनमें से 830 संस्थान ऐसे हैं जो हैं ही नहीं, काम ही नहीं कर रहे हैं, लेकिन पैसा बराबर ले रहे हैं। तो सवाल यह है कि क्या इसके पीछे एक राजनीति है जो यह दिखाना चाहती है कि देखिए मदरसों में किस तरह से हो रहा है, क्योंकि यहां पर साफ तौर पर लिखा है कि मदरसे के अंदर जब सर्वे करने के लिए, सत्यापन करने के लिए टीम गई तो मदरसे के अंदर उनको धमकी दी गई कि आपने अगर सही जो नामांकित छात्र हैं उनकी छात्रवृत्ति का विवरण सत्यापित नहीं करने का प्रयास किया तो उन्हें मार दिया जाएगा। तो क्या यह राजनीति के तहत जो है यह मामला जो है वो इसमें कुछ चीजें हैं? देखिए इस बात में तो कोई दो राय नहीं है। आप मामलों की अगर जो है वो जांच करवाएंगे तो आपको देश भर के अंदर जो है वो ऐसे बहुत सारे लोग मिल जाएंगे जो लोग जिंदा नहीं है लेकिन उनकी पेंशन ली जा रही है, जो लोग पैदा नहीं हुए हैं उनका स्कूल में आंगनबाड़ी के अंदर जो है वो उसका रजिस्ट्रेशन चल पड़ा है, उसका जो है वो पैसा आ रहा है, वो आंगनबाड़ी की कार्यकर्ता जो है वो खा रही है। ऐसे भी मामले आपको मिल जाएंगे। और ऐसे भी मामले आपको मिल जाएंगे कि मदरसे के अंदर जो है वो वो वहां पर जो है वो नाम चढ़ा दिया गया है लेकिन बच्चा है ही नहीं, ऐसे भी मामले मिल जाएंगे। लेकिन कोई ये कहे कि ये मामले पांच साल से चल रहे हैं और ये मामले में डेढ़ सौ करोड़ का घोटाला हो गया है, और इस मामले को लेकर के एक एक बैंक के अंदर, और जहां पर डबल इंजन की सरकारें हैं, असम के अंदर एक ही बैंक में छियासठ हजार लाभार्थी बता रहे हैं। भाई असम के अंदर तो वो कहते हैं कि हम एनआरसी करवा देंगे, हम सीए लेकर के आएंगे, तमाम सारी बातें तो कहते ही हैं। तो बैंक में जो हो रहा है वो पूछ रहे फलां फलां की जो है वो बाप की वो लेकर के आओ, दादा की वो लेकर के आओ, वो जन्म प्रमाण पत्र एनआरसी सीए के लिए, तो वो तो एक अलग दूसरा विषय हो गया, छोड़ दीजिए उस बात को। जो बैंक अभी चल रहे हैं, जिनमें अभी खाते में पैसे आ रहे हैं, उसमें छियासठ हजार, क्या आपको मुमकिन लगता ही है कि एक ही बैंक के अंदर छियासठ हजार लाभार्थियों के पैसे आ रहे हैं और वो फर्जी हो? पहली बात तो ये मुमकिन ही नहीं दिखाई देता है कि एक ही बैंक और उसमें छियासठ हजार। भाई एक गांव जो है वो होता है या दो गांव होते, छियासठ हजार लाभार्थी मदरसे में पढ़ने वाले हैं, तो छियासठ हजार आपको पता है कितने जिलों में जो है जाकर के मिलेंगे?
एक स्कूल के एक मदरसे के अंदर कितने बच्चे होंगे? एक मदरसे के अंदर ज्यादा से ज्यादा होंगे 100 बच्चे, 200 बच्चे, 400 बच्चे, 500 बच्चे। तो छियासठ हजार बच्चे कितने मदरसों में जाकर के मिलेंगे और उतने मदरसे कितने गांवों में जाकर के मिलेंगे और कितने जिलों में जाकर के उतने मदरसे मिलेंगे? और क्या उन सब उतने मदरसों के ऊपर जिनमें से छियासठ हजार लाभार्थी आए उन पर केवल एक बैंक होगा? आपको बात हजम होती है? तो ये जो एक खुलासा हुआ है इसमें दोनों तरीके से देखने की जरूरत है। अगर ये हुआ है, पांच साल तक ये चल रहा था, ये पूरी तरह से सच है, तो स्मृती ईरानी, मोदी जी का drone, corruption free India, digital India, digital India की बात इसलिए क्योंकि बैंक क्या कर रहे थे फिर? क्या बैंकों को पता ही नहीं चला कि छियासठ हजार हमारे यहां से लाभार्थी जो है वो पैसा ले रहे हैं, छात्रवृत्ति ले रहे हैं और वो है ही नहीं? तो बैंक कोई तो अंगूठा देखता होगा, कभी तो फेस देखा होगा, कभी तो बैंक में भी बुलाया गया होगा, कभी तो जो है कहीं पर साइन भी किए गए होंगे। तो क्या वो सब लोग जो है अदल बदल करके अदल बदल करके आ रहे थे ऐसे ही? अब फिर कह देंगे भक्त अनभक्त कह देंगे बुर्का पहन पहन करके आए होंगे सब। तो देखिए ऐसी जो बेसिर पैर की बात है उनका तो कोई मतलब नहीं है, लेकिन जो गहराई की बात है, जो गंभीर बात है, वो ये है कि अगर ये सब कुछ हो रहा था तो आपके आप क्या कर रहे थे मोदी जी, आपकी मंत्री स्मृती ईरानी वो क्या कर रही थी, और आपके, चलिए ठीक है कांग्रेस की सरकार छत्तीसगढ़ राजस्थान का छोड़ दीजिए, असम के अंदर, यूपी के अंदर चवालीस परसेंट जो है वो ऐसे मदरसे हैं, तो फिर वहां पर यह सब कुछ कैसे हो रहा था? आपकी डबल इंजन की सरकारें आंखों आंखों पर पत्थर रख करके क्यों क्यों बैठी हुई थी? सवाल पहला तो यह है। और सवाल दूसरा यह है कि इस इस पूरे मसले को जो है, इस पूरे मसले को क्या अभी ला करके एक राजनीतिक जो है वो पूरा नया कार्यक्रम तैयार किया जा रहा है कि देखिए मदरसों के अंदर इस तरह से चीजें हो रही थी, अल्पसंख्यक मंत्रालय के अंदर इस तरह से चीजें हो रही थी, इस तरह का धांधलियां हो रही थी और उसको हमने कंट्रोल किया। तो क्या ये एक नई राजनीति जो खड़ी की जा रही है? दोनों तरीके से इस चीज को देखना जरूरी है। तो बहरहाल कुछ चीजें और निकल करके सामने आएगी इस मामले के अंदर, क्योंकि इतनी बड़ी चीज है, इतनी बड़ी घटना है, जाहिर सी बात है ऐसा तो हो नहीं सकता कि बस आज ही बात हुई, आज ही खबर सामने आई और आज ही खत्म हो जाए। तो इस पर बात तो होगी, चर्चा तो इस पर होगी, लेकिन किस तरह से होगी, कैसे होगी, क्या होगा, और क्या सही सवाल, असल सवाल जो पूछे भी जाएंगे स्मृती ईरानी से, या केवल जो है वो बस जो वो कहेंगी उन्हीं पर जो है वो टिक लगा करके भेज दिया जाएगा। आप बताइए इस पूरे मामले को आप किस तरह से देखते हो। और दूसरी बात मैं चलते चलते आपको और दिखा देता हूं, ये आप देखिए खबर मैंने दिखाई थी आपको, सीएजी की एक रिपोर्ट आती है, सरकार की ही संस्था उसकी एक रिपोर्ट आती है सीएजी की, और सीएजी की रिपोर्ट कहती है कि द्वारका एक्सप्रेसवे जो 18 करोड़ 18 करोड़ प्रति किलोमीटर में बनना तय हुआ था, उसमें 18 करोड़ की जगह 250 करोड़ रुपए लगा दिए गए। लेकिन मंत्री साहब से, गडकरी साहब से जब सवाल पूछा गया इसको लेकर के कि 18 करोड़ रुपए की जगह पर 250 करोड़ रुपए लगा दिए गए, कितने गुना फालतू हो गए। लेकिन मंत्री साहब का जवाब सुनिए, मंत्री साहब कह रहे हैं पैसा ज्यादा नहीं लगा है, उल्टा जो पैसा लगना था उससे 12% और कम पैसा लगा। मतलब गजब की बात है, सीएजी खुद कह रहा है 18 करोड़ प्रति किलोमीटर के हिसाब से द्वारका एक्सप्रेसवे बनना था और 18 करोड़ की जगह पर उसमें 250 करोड़ रुपए तक जो है खर्चा चला गया, पैसा कितना ज्यादा गया। लेकिन मंत्री से जब सवाल पूछा तो मंत्री कह रहे हैं उल्टा 12 करोड़ पैसा कम खर्च हुआ है। देखिए ये बयान देख लीजिए, फिर खत्म करते हैं।
द्वारका एक्सप्रेसवे में घोटाला नहीं हुआ है बल्कि फायदा हुआ है। इस एक्सप्रेसवे में 12% तक पैसे बचाए गए हैं। सीएजी की रिपोर्ट का आकलन सही नहीं है। अपनी ही सरकार की, अपनी ही संस्था की, एक सरकारी संस्था है सीएजी, उसकी रिपोर्ट को अगर यह कहकर के खारिज कर दिया जाए तो फिर बस चादर तानी और सो जाइए। और अगर लगता है कि जांच होनी चाहिए, चीजें सामने आनी चाहिए, सच सामने आना चाहिए, तो लोगों तक इस खबर को पहुंचाइए ताकि कम से कम लोग जरूर बातों को समझें और लोग जनता की अदालत में जरूर फैसला करें, क्योंकि सबसे बड़ी अदालत तो जनता की अदालत है। और पब्लिक है साहब, पब्लिक सब जानती है, पब्लिक को सब पता चल जाता है कि आंकड़े क्या कह रहे हैं, खेल क्या हो रहा है और खेल के पीछे का खेल क्या है, सब लोगों को पता चल जाता है। तो बस शेयर कीजिए इस खबर को, लोगों तक पहुंचा दीजिए ताकि लोगों को फैसला जो है, लोगों का जो फैसला है वो सामने आ जाए। और आप अपना फैसला भी जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में, अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिख करके बताइएगा।